हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आई है। Covaxin को लेकर WHO की तरफ से बड़ी जानकारी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों, इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान flight booking को लेकर बड़ी अपडेट है air India की तरफ से। साथ में इंडिया और usa के दरमियान flight booking को लेकर अपडेट है। इन सब पर मैं बात करूंगा, लेकिन उससे पहले आप सबसे एक छोटी सी अपील है, अगर आप फ्लाइट और ट्रेवल्स की खबरों से लगातार जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हाँ, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं, जिससे जब भी मैं कोई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं Covaxin को लेकर। तो इंडिया में जो भी लोग Covaxin लगवा चुके हैं वो लोग WHO के अप्रूवल का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया में Covaxin और कोविशील्ड वैक्सीन लग रही है। लेकिन शुरुआत में ऐसा कुछ था नहीं कि Covaxin वाले ट्रेवल करेंगे या कोविशील्ड वाले ट्रेवल करेंगे, किनको परमिशन होगी किनको परमिशन नहीं होगी। जिसको जो वैक्सीन मिला उसने वो वैक्सीन लगवा लिया। लेकिन बाद में ऐसा हुआ कि कोविशील्ड को ही मान्यता दी गई, कोविशील्ड वाले ही ट्रेवल कर पा रहे हैं। हालांकि कोविशील्ड के साथ में भी कुछ समस्याएं उत्पन्न हुई थी। तो अब, अब बात करते हैं Covaxin को लेकर कि Covaxin वाले कब ट्रेवल करेंगे। तो इसको लेकर दोस्तों WHO की जो टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप है उसकी मीटिंग होने जा रही है 26 अक्टूबर को। उसमें पूरी तरीके से इस पर साफ हो जाएगा कि WHO Covaxin को अप्रूवल देगा या नहीं देगा। लेकिन इस बात की संभावना निन्यानबे फीसदी है कि Covaxin को 26 अक्टूबर को अप्रूवल मिल जाएगा, क्योंकि पिछले दिनों ही भारत सरकार के जो विदेश सचिव हैं हर्षवर्धन श्रृंगला, उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि Covaxin को बहुत जल्द ही अप्रूवल मिल जाएगा। ऐसा भारत सरकार के विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने मीडिया से बात करते हुए कहा था। उसके बाद अब ये अपडेट आई है कि WHO की जो टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप की मीटिंग है वो 26 अक्टूबर को होने जा रही है। तो ये अंतिम मीटिंग होगी, इसमें ही फैसला हो जाएगा कि Covaxin को अप्रूवल दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। लेकिन आप लोग मुतमईन रहें, बिल्कुल आप लोग निश्चिंत रहें, क्योंकि Covaxin को अप्रूवल मिलने की निन्यानबे फीसदी चांसेस हैं। तो बहरहाल दोस्तों 26 अक्टूबर का आप सब इंतजार करिए। जो लोग Covaxin लगवा चुके हैं इंडिया में और विदेश जाने के लिए इंतजार कर रहे हैं तो Covaxin को बहुत ही जल्द अप्रूवल मिल सकता है। 26 अक्टूबर की तारीख तय कर दी गई है WHO की तरफ से। तो हम सब दोस्तों इंतजार करते हैं 26 अक्टूबर का कि 26 अक्टूबर को क्या फैसला होता है WHO की टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप की मीटिंग में। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया और सऊदी अरब के दरमियान flight booking को लेकर है। तो air India की तरफ से जानकारी दी गई है कि air India ने 31 अक्टूबर से 26 मार्च के लिए अपनी फ्लाइट की बुकिंग को ओपन कर दिया है, रियाद से, दम्माम से, जद्दा से। इसके अलावा इंडिया के विभिन्न एयरपोर्ट से सऊदी अरब के लिए भी फ्लाइट की बुकिंग ओपन कर दी गई है air India की तरफ से। air India ने साफ बताया है कि ट्रेवल करने से पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स चेक करें। इसके अलावा रूल्स एंड रेगुलेशन चेक करना आपका काम है। अगर किसी वजह से आपकी बोर्डिंग नहीं होती है, आपको फ्लाइट में चढ़ने नहीं दिया जाता है, आपके डॉक्यूमेंटेशन में कमी की वजह से, या रूल्स की जानकारी आपको नहीं है और गलत तरीके से आप ट्रेवल करने की कोशिश कर रहे हैं और अगर आपको रोका जाता है तो इसकी जिम्मेदारी आपकी होगी। तो air India ने बताया है कि अगर आप सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं या सऊदी अरब से इंडिया के लिए ट्रेवल करना चाहते हैं तो इकतीस अक्टूबर से छब्बीस मार्च के लिए फ्लाइट की टिकट की बुकिंग ओपन कर दी गई है। आप ट्रेवल एजेंट के जरिए टिकट बुक कर सकते हैं, air India की वेबसाइट से टिकट बुक कर सकते हैं, ऑनलाइन टिकट भी आप बुक कर सकते हैं, ऐसा air India की तरफ से बताया गया है। तो मेरी आप सबको राय है कि जब आप टिकट बुक करें तो रूल्स एंड रेगुलेशन जो है उसको कायदे से चेक कर लें। इसके अलावा टिकट में यह भी चेक कर लें कि टिकट रिफंडेबल है या नॉन रिफंडेबल है, क्योंकि इस समय आप रिफंडेबल टिकट ही खरीदें, भले ही चाहे थोड़ा महंगा ही क्यों ना हो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपको टिकट कैंसिल करने की नौबत आ जाती है या आ, कई बार ऐसा होता है कि कुछ डॉक्यूमेंट की वजह से आपकी फ्लाइट नहीं हो पाती है, आपको बोर्डिंग करने नहीं दी जाती है, तो भी आप इस चीज़ को चेक कर लें कि क्या आफ्टर फ्लाइट पैसे रिफंड करने की व्यवस्था है कि नहीं है एयरलाइंस की तरफ से, कि अगर आप बोर्डिंग नहीं कर पाए तो उन हालात में आपके फ्लाइट के टिकट के पैसे वापस होंगे कि नहीं होंगे। इन सारी चीज़ों को आप चेक करके ही टिकट बुक करें। बहरहाल इंडिया से सऊदी अरब वही लोग डायरेक्ट ट्रेवल कर सकते हैं जो लोग सऊदी अरब की दोनों डोज लगवाकर छुट्टी पर आए हुई हैं। इसके अलावा कुछ और लोगों को डायरेक्ट ट्रेवल करने की परमिशन दी गई है, जैसे जो लोग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में काम करते हैं, अगर वो कंपनी से अप्रूवल ले लेते हैं तो उनको भी डायरेक्ट ट्रेवल करने की परमिशन है। इसके अलावा जो शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं, यानी जो एजुकेशनल स्टाफ वाले हैं, उनको भी डायरेक्ट ट्रेवल करने की परमिशन दी गई है सऊदी हुकूमत की तरफ से, चाहे उन्होंने वैक्सीन लगवाई हो या ना लगवाई हो। बाकी जो आम तबका है, जो आम लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, जो लेबर तबका है, उनके लिए अभी कोई फैसला नहीं हुआ है। लेकिन उम्मीद की जा रही है कि सऊदी अरब में जैसे ही हालात सब कुछ नॉर्मल हो चुके हैं, सत्रह अक्टूबर से ही एयरपोर्ट को सामान्य तरीके से चलाने का आदेश दे दिया गया है, फ्लाइट भी सामान्य तरीके से चलाने का आदेश दे दिया गया है, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, इन तमाम ज़रूरतों को खत्म कर दिया गया है। तो ऐसी उम्मीद की जा रही है कि जल्द से जल्द सऊदी हुकूमत ये फैसला कर सकती है कि जो दस देशों पर पाबंदी लगी हुई है वहाँ के लोगों को भी डायरेक्ट ट्रेवल करने के लिए परमिशन दे दी जाएगी। जो लोग होम कंट्री में वैक्सीनेटेड हैं उनको अलाउड किया जा सकता है सऊदी हुकूमत की तरफ से जल्द से जल्द, ऐसी उम्मीद की जा रही है। बहरहाल दोस्तों इस पर अपडेट होगी तो आप तक पहुंचाऊंगा। अगली अपडेट दोस्तों इंडिया और usa के दरमियान flight booking को लेकर है। तो air India ने ट्वीट करके जानकारी दी है कि इंडिया और usa के दरमियान flight booking open कर दी गई है उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक के लिए, यानी पूरे एक साल तक के लिए फ्लाइट की बुकिंग ओपन कर दी गई इंडिया से usa के लिए, इसके अलावा usa से इंडिया के लिए। तो अगर आप air India की फ्लाइट से ट्रेवल करना चाहते हैं usa के लिए और usa से इंडिया आना चाहते हैं air India की फ्लाइट से, तो आप air India की बुकिंग कर सकते हैं, फ्लाइट की बुकिंग कर सकते हैं। उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक के लिए बुकिंग ओपन कर दी गई है। बहरहाल दोस्तों ये आज कुछ खास अपडेट थी जो आप तक पहुंचा दी गई है। आगे कोई और अपडेट होगी फ्लाइट और ट्रेवल्स को लेकर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।